नमस्कार, साक्षी न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। जम्मू कश्मीर में इस महीने भारत निर्वाचन आयोग की यात्रा प्रस्तावित है, जिससे राजनीतिक दलों की यह उम्मीद बढ़ गई है कि केंद्र शासित प्रदेश में इस साल विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। हम आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में पिछला विधानसभा चुनाव 2014 में हुआ था। इसके पांच साल बाद 5 अगस्त 2019 को तत्कालीन प्रदेश का विशेष दर्जा वापस लेते हुए सरकार ने इसे दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और Ladakh में विभाजित कर दिया था। इसके बाद केंद्र ने जम्मू कश्मीर के लिए एक परिसीमन आयोग का गठन किया, जिसने पिछले साल अक्टूबर में अपनी रिपोर्ट सौंप दी थी। हम आपको यह भी बता दें कि हाल ही में मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने कहा था कि आयोग इस बात से अवगत है कि केंद्र शासित प्रदेश में एक निर्वात पैदा हो गया है, जिसे भरे जाने की जरूरत है। उन्होंने कहा था कि मौसम और सुरक्षा चिंताओं समेत विभिन्न कारकों को ध्यान में रखते हुए केंद्र शासित प्रदेश में चुनाव कराए जाएंगे। आयोग ने अभी जम्मू कश्मीर दौरे की घोषणा नहीं की है, लेकिन स्थानीय मीडिया में आई खबरों में कहा गया है कि यह दौरा इस महीने हो सकता है। हम आपको यह भी याद दिला दें कि निर्वाचन आयोग ने परिसीमन की कवायद के दौरान विधानसभा क्षेत्रों का दायरा फिर से तय किए जाने के बाद जम्मू कश्मीर की पहली मतदाता सूची को तैयार कर लिया है। अधिकारियों ने कहा था कि मतदाता सूची अपडेट होती रहेगी, क्योंकि लोगों को मतदाता के रूप में नामांकित करने के लिए हर साल चार कट ऑफ तारीखें हैं। जहां तक जम्मू कश्मीर में विधानसभा सीटों के हाल में किए गए परिसीमन की बात है, तो आपको बता दें कि कश्मीर क्षेत्र में विधानसभा सीटों की संख्या सैंतालीस, जबकि जम्मू क्षेत्र में विधानसभा सीटों की संख्या तिरतालीस हो गई है। इसके साथ ही जम्मू कश्मीर विधानसभा में सीटों की कुल संख्या नब्बे हो गई है। इससे पहले विधानसभा सीटों की संख्या छियासी थी, जिनमें से सैंतीस सीट जम्मू में जबकि छियालीस कश्मीर में थी। बहरहाल चुनाव आयोग के दल की जम्मू कश्मीर यात्रा को लेकर भाजपा नेता दरख्शां अंद्राबी ने कहा है कि निर्वाचन आयोग जब भी केंद्र शासित प्रदेश में चुनाव कराने का फैसला लेता है, उनकी पार्टी और कार्यकर्ता इसमें भागीदारी के लिए तैयार हैं। अंद्राबी ने कहा, हम लोकतंत्र में विश्वास करते हैं और लोकतंत्र का मतलब चुनाव है। हमारी पार्टी और हमारे कार्यकर्ता किसी भी समय चुनाव के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि चुनाव कराने के लिए स्थिति अच्छी है, लेकिन अंतिम फैसला आयोग करेगा। वहीं अपनी पार्टी के अध्यक्ष अल्ताफ बुखारी ने कहा है कि निर्वाचन आयोग का प्रदेश का प्रस्तावित दौरा स्वागत योग्य कदम है और प्रदेश में अब चुनाव कराने का वक्त आ गया है। दूसरी ओर नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रवक्ता इमरान नबी डार ने कहा है कि पार्टी अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल के निर्वाचन आयोग से मुलाकात के बाद से उनकी पार्टी के रुख में कोई बदलाव नहीं आया है। डार ने कहा, हमारा तर्क और हमारे बिंदु समान हैं कि विधानसभा चुनाव कराने के बारे में संबंधित एजेंसियों द्वारा कोई स्पष्ट प्रयास नहीं किया जा रहा है। उन्होंने जोर देकर कहा, जम्मू कश्मीर अब एक चुनी हुई सरकार चाहता है और इसमें और देरी करने का कोई कारण नहीं है। वहीं जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नबी आजाद ने केंद्र शासित प्रदेश में शीघ्र चुनाव कराने का समर्थन करते हुए कहा है कि चुनाव न केवल लोकतंत्र के लिए बल्कि क्षेत्र के लोगों की समस्याओं को सुलझाने के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है।
आज़ाद ने कहा, हम बहुत उत्सुक हैं, बल्कि बहुत देर हो रही है, क्योंकि हमने लगभग नौ साल पहले विधानसभा चुनाव यहाँ पर देखे थे और दो तीन महीने बाद हम चुनाव के दसवें साल में प्रवेश कर रहे होंगे। आज़ाद ने कहा कि जम्मू कश्मीर का राज्य का दर्जा बहाल करना अहम है, लेकिन यह विधानसभा का मुद्दा नहीं है। उन्होंने कहा, मैं प्रधानमंत्री और गृहमंत्री का शुक्रगुजार हूं कि संसद में हमारे बार बार दिए गए भाषणों के बाद दोनों ने सदन को आश्वस्त किया कि राज्य का दर्जा बहाल किया जाएगा। आज़ाद ने कहा कि जब प्रधानमंत्री ने सर्वदलीय बैठक बुलाई तो उसमें मौजूदा गृहमंत्री ने राज्य का दर्जा बहाल करने की प्रतिबद्धता दोहराई, लेकिन साथ ही स्पष्ट किया कि यह चुनाव के बाद होगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।